आज हम लोग कक्षा पाँचवीं की हिंदी पाठ्य पुस्तिका रिमझिम पाँच का छठा पाठ पढ़ेंगे, छठा अध्याय, जिसका शीर्षक है चिट्ठी का सफ़र। आपको शीर्षक को पढ़ते ही समझ में आ गया होगा, ये पत्र के बारे में या चिट्ठियों के बारे में है या उनके सफ़र के बारे में है। ये कोई कहानी नहीं, बल्कि एक लेख है। चिट्ठी का सफ़र एक ऐसे सफ़र पर हम लोगों को ले जाएगा जो अतीत और वर्तमान के संदेश वाहकों की झलकियाँ प्रस्तुत करेगा। अतीत के संदेशवाहक प्राचीन काल में कैसे थे, राजा महाराजाओं के ज़माने में, और आजकल के संदेशवाहक कैसे हैं। संदेश पहुँचाने की ज़रूरत इंसानों को हमेशा से रही है। आज डाक का क्षेत्र बेहद फैला हुआ है, विस्तृत है। समय के साथ साथ यह आधुनिकीकरण के कारण तकनीकी भी हो गया है, टेक्नोलॉजिकली एडवांस्ड हो गया है। कुछ दशकों पहले तक भी संदेश कुछ दिनों में पहुँचता था। संदेश को एक जगह से दूसरे जगह तक पहुँचाने में कई दिन लग जाते थे और आज पलक झपकते ही अपनी बात हम सैकड़ों मील दूर तक पहुँचा सकते हैं इंटरनेट के ज़रिए। अपनी बात किसी तक पहुँचाने का तरीका समय के साथ साथ बदलता रहा है। समय के साथ साथ संप्रेषण और संचार का माध्यम बिल्कुल बदल गया है, उसमें काफ़ी बदलाव आया है। इन माध्यमों का इस्तेमाल अलग अलग उद्देश्यों के लिए समाज के विभिन्न वर्गों के द्वारा या विभिन्न वर्गों के लिए किया जाता है। यानी संप्रेषण का और संचार का माध्यम केवल एक पत्र ही नहीं रहा, बल्कि कई तरह के माध्यम आज उपलब्ध हैं। आगे आपको एक पत्र उदाहरण के तौर पर दिया गया है, जो नरेंद्र नाथ ने नित्या के नाम पर लिखी है। ये पत्र न्यूयॉर्क में लिखी गई है नित्या के नाम पर। आप इस पत्र को पढ़कर समझ पाएँगे कि हम पत्र कैसे लिखते थे। पुराने ज़माने में आज भी आप लोगों के सिलेबस में पत्र लेखन है आपके पाठ्यक्रम में, है ना? इसीलिए पत्र कैसा होता है, उसमें भेजने वाले का और जिसको पत्र भेजा जाए उसका दोनों का ही पता होना बहुत ज़रूरी है। डाक टिकट का होना बहुत ज़रूरी है और सबसे बड़ी बात है सही नाम सही नाम और सही पता इसका होना बहुत ही ज़रूरी है। तो आइए अब हम आगे पाठ की तरफ़ बढ़ते हैं।
तो पाठ शुरू ऐसे होता है, अपनी 10-12 साल की ज़िंदगी में तुमने कुछ पत्र तो लिखे ही होंगे। मैं आशा करती हूँ कि आप लोग 10 से 12 साल के बीच में ही हैं। आप लोगों की उम्र इससे ज़्यादा नहीं हो सकती। और इसी बीच, इसी दौरान अपने मित्रों या अपने सगे संबंधियों को कभी ना कभी पत्र ज़रूर लिखे होंगे। वे पत्र अपने सही पते और सही समय पर किस तरह पहुँचे होंगे, ये कभी आप लोगों ने सुना? ये बहुत सी बातों पर निर्भर करता है कि वो सही पता हो और सही समय पर वो पहुँच जाए, पता यानी एड्रेस। जैसे कि चिट्ठी किस स्थान से किस स्थान पर भेजी जा रही है, संदेश पहुँचाने की कितनी जल्दी है हमें, यानी कितनी अर्जेंसी है, कितनी जल्दी पहुंचाना पहुंचाना है हमें। तुमने पूरा और ठीक पता लिखा है या नहीं, तुमने उस पर डाक टिकट लगाया है या नहीं, आदि प्रश्न ज़रूर उठते हैं। अब कुछ प्रश्न आपके मन में भी उठते होंगे। आखिर प्रश्न, पहला प्रश्न, आखिर चिट्ठी पर डाक टिकट लगाया ही क्यों जाए? क्या ज़रूरत है स्टैंप की? स्टैंप यानी डाक टिकट। और पूरे और ठीक पते से क्या मतलब है? पूरा पता कंप्लीट एड्रेस, ठीक पता करेक्ट एड्रेस। ज़रूरत पड़ने पर संदेश को जल्दी कैसे पहुंचाया जाए? अगर हमारे हाथ में तीन चार दिन का समय नहीं है तो इससे भी जल्दी क्या हम कोई संदेश पहुँचा सकते हैं? हालाँकि अभी मोबाइल फ़ोन है हमारे हाथों में, हम कभी भी कहीं पर भी किसी भी स्थान पर किसी भी देश में कोई भी संदेश पहुँचा सकते हैं with in fraction of second. वक्त बिल्कुल भी ज़ाया नहीं होगा। पर डाकघर या पत्र का मामला थोड़ा अलग है। आज भी स्थान अगर बदलो तो चिट्ठी के पहुँचने पर उसका क्या असर पड़ता है, यानी अगर आपका पता बदल गया है, अगर आपने अपने रहने का स्थान बदला है तो आपका पता भी बदल जाएगा। पर अगर किसी ने पुराने पते पर चिट्ठी लिख दी तो क्या आपको नए पते पर मिल जाएगी? नहीं मिलेगी, फिर वो चिट्ठी वापस आ जाएगी। इन सवालों के जवाबों के लिए ज़रा नीचे दिए गए लिफाफों को गौर से देखो। नीचे दो लिफाफे दिए गए हैं। पहले लिफाफे पर लिखा है महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ, और दूसरे लिफाफे पर पूरी तरह से सही सही और पूरा पता दिया गया है, साथ में पिन कोड भी दिया गया है और डाक टिकट भी अच्छी तरह से लगा हुआ है। तो आइए हम जानते हैं कि सही और पूरा पता का होना कितना ज़रूरी है और क्यों ज़रूरी है। ये जो दोनों ही लिफाफे आपने देखे, ये दोनों पते किस तरह से भिन्न हैं एक दूसरे से, यानी अलग हैं। गांधी जी को भेजे गए पत्र में पते की जगह पर लिखा है महात्मा गांधी जहाँ हो वहाँ वर्धा।
वर्धा गुजरात के एक स्थान का नाम है और लिखा है जहाँ हो वहाँ, यानी महात्मा गांधी गुजरात में जहाँ कहीं भी हो उनको ये पत्र मिल जाना चाहिए। जबकि दूसरे वाले लिफाफे पर क्या लिखा है? श्रीमान निर्देशक महोदय, राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, अरविंद मार्ग, नई दिल्ली एक एक शून्य शून्य एक छः। ठीक है, यहाँ आपको एनसीईआरटी का पता दिया गया है। ठीक है, CBSE के एनसीईआरटी का पता दिया गया है। तो इसमें इमारत और संस्थान, इंस्टीट्यूशन, बिल्डिंग और इंस्टीट्यूशन दोनों के नाम स्पष्टतः लिखे गए हैं। शहर का नाम है, नई दिल्ली का नाम है, अरविंद मार्ग का नाम है। ठीक है, तो सब कुछ एकदम सही सही दिया गया है। इसीलिए हमें ये अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि ये लिफाफा एकदम सही है और महात्मा गांधी वाला लिफाफा एकदम अपूर्ण है, इनकम्प्लीट है। पते में सबसे छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करके बड़ी की ओर बढ़े हैं, यानी हमें पता कैसे लिखना है उसके भी कुछ नियम हैं। कैसे लिखते हैं? सबसे छोटी भौगोलिक इकाई, जैसे कि हमारा घर सबसे छोटा भौगोलिक इकाई है। उसके बाद आता है हमारा, हमारी गली, हमारा मोहल्ला। उसके बाद जिस शहर में हम रह रहे हैं उस शहर का नाम। उसके बाद वो शहर जिस नगर में या जिस राज्य में बसा हुआ है उस राज्य का नाम, और उसके बाद उसका पिन कोड। तो पते में सबसे छोटी भौगोलिक इकाई से शुरू करके बड़ी की ओर बढ़ा जाता है। छोटी से बड़ी भौगोलिक इकाई का मतलब हुआ पहले घर के नंबर, फिर नंबर के बाद गली मोहल्ले का नाम, फिर अगर गांव, कस्बा या शहर है जिसके हिस्से में आप रहते हो, उस शहर के कौन से हिस्से या कौन से ज़िले में आप रहते हो उसका नाम, ज़िला नहीं हिस्से का नाम, फिर गांव या शहर का नाम या ज़िले का नाम, और उसके बाद आप अपना राज्य का नाम लिखोगे और फिर अंत में अंकों में, डिजिट्स में आप पिन कोड लिखोगे। हर जगह को एक पिन कोड दिया गया है। ये सोचने लायक बात है कि आखिर पिन कोड की ज़रूरत क्या है। हमारे देश में अनेक ऐसे कस्बे हैं, गांव हैं, शहर हैं जिनके नाम एक जैसे हैं। पते के बाद पिन कोड लिखने से जो गंतव्य स्थान का पता लगाने में डाक छांटने वाले कर्मचारियों को मदद मिलती है और पत्र जल्दी बांटे जा सकते हैं। अब मैं इसको ज़रा एक्सप्लेन करती हूँ, समझाती हूँ आपको। हमारे देश में कई ऐसे कस्बे, गांव या शहर हैं जिनके नाम एक जैसे हैं। जैसे कि मैं यहाँ कूच बिहार में राजाघाट नाम का एक स्थान जानती हूँ, न्यू टाउन नाम का एक स्थान जानती हूँ, धर्मतला नाम का एक स्थान जानती हूँ, जबकि कोलकाता में भी ये तीनों स्थान है।
ऐसे नाम के स्थान हैं। अब क्योंकि इनके नाम एक जैसे हैं, पर पिन कोड अलग अलग दिया गया है, इसीलिए हम जल्दी से ही डिफरेंशिएट कर पाते हैं, समझ पाते हैं कि ये राजारहाट है तो कौन से वाले राजारहाट की बात की जा रही है? कोलकाता के राजारहाट की या कोच बिहार के राजारहाट की बात की जा रही है? तो ये रहा एक उदाहरण। और इसी तरह से जब पत्र आ, हम लोग डाक बक्से से निकाल कर लेटर बॉक्स से निकाल कर पोस्ट ऑफ़िस ले जाते हैं वहाँ फिर पत्रों की पत्रों को छांटा जाता है। अलग अलग राज्य के लिए जो पत्र होते हैं उनको अलग अलग किया जाता है। फिर अलग अलग कर्मचारियों को इस पत्र बांटने की ज़िम्मेदारी को दिया जाता है कि ये अगर सिलीगुड़ी के पत्र हैं तो इन्हें लेकर एक जन चले जाओ। ये अगर कोलकाता के नाम से सारे पत्र कोलकाता के हैं तो कोलकाता में चला जाओ, चले जाओ। इस तरह से कर्मचारियों को डाक को यानी पत्र को जल्दी जल्दी बांटने में उनको मदद मिलती है पिन कोड की वजह से। पिन कोड की शुरुआत बच्चों 15 अगस्त 1972 को डाक तार विभाग ने पोस्टल नंबर योजना यानी पोस्टल नंबर स्कीम के नाम से की थी। 1972 से पहले पिन कोड हमारे देश में लागू नहीं था। 15 अगस्त उन्नीस सौ बहत्तर को 1972 को सबसे पहले ये लागू किया गया पोस्टल नंबर योजना के अंतर्गत। ज़ाहिर है कि गांधी जी को मिले इस पत्र पर और उन्हें मिले किसी भी पत्र पर कोई पिन कोड नहीं था। ठीक है? इसीलिए उस लिफाफे पर पिन कोड का ज़िक्र भी नहीं है। अब पिन शब्द उसका पूरा अर्थ क्या है? पिन शब्द है postal index number. P for postal, I for index और एन फॉर नंबर। इसलिए हम इसको हमेशा कैपिटल लेटर में, अपर केस में लिखते हैं। उसी का छोटा रूप है पिन, पोस्टल इंडेक्स नंबर। किसी भी जगह का पिन कोड छह अंकों का होता है, उससे ना ज़्यादा, उससे ना कम। छह अंकों का, सिक्स डिजिट्स। हर अंक का एक खास स्थानीय अर्थ है। उदाहरण के लिए एनसीईआरटी को भेजे गए लिफाफे पर, ये जो मैंने दूसरा वाला लिफाफा दिखाया था आपको, समझाया था, बुक में देखो आप लोग, उस पर लिखा हुआ है एक एक शून्य शून्य एक छः। इसमें पहले स्थान पर दिया गया अंक जो है, यानी एक, ये बताता है कि ये पिन कोड दिल्ली, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या फिर जम्मू कश्मीर से संबंधित है। पहला डिजिट है राज्य के बारे में बताता है। अगले दो अंक जो हैं, यानी एक और शून्य, दस, ये तय करते हैं कि ये दिल्ली यानी राष्ट्रीय राजधानी, हमारे देश की राजधानी क्षेत्र के किसी उप क्षेत्र यानी दिल्ली के ही किसी स्थान दिल्ली का ही कोई कोड है, एक शून्य। और अगले तीन जो अंक हैं, यानी शून्य एक छः, वो दिल्ली उपक्षेत्र के उसी उपक्षेत्र के डाकघर का कोड है। पोस्ट ऑफ़िस का डाकघर का कोड है, फिर जहाँ से डाक बांटी जाएगी, ठीक है? यानी अरविंद मार्ग या अरविंद नई दिल्ली, वहाँ के डाकघर का कोड है शून्य एक छः। अब तुम्हारा स्कूल जहाँ पर है, उस इलाके का पिन कोड पता करो। इसी तरह से अपने घर के इलाके का पिन कोड नंबर, वो भी आप पता कीजिए। पिन कोड की जानकारी के लिए आप डाकघर में जो डायरेक्टरी रखी गई है, उस डायरेक्टरी का भी या डायरेक्टरी का भी हेल्प ले सकते हैं, उसकी मदद ले सकते हैं। पिन कोड डायरेक्टरी बिल्कुल टेलीफोन डायरेक्टरी की तरह ही होती है। तुम्हारे इलाके का पिन कोड तो तुम्हारे मोहल्ले में लगे लेटर बॉक्स पर ही लिखा होगा। अगर आपके मोहल्ले में छोटा पोस्ट ऑफिस है, डाकघर है या लेटर बॉक्स है, तो आपको वहाँ उसका आपके इलाके का पिन कोड नंबर लिखा हुआ मिलेगा। प्रमुख शहरों या जगहों के पिन कोड नंबर आपको और भी कहीं जग, कई जगहों पर मिल सकते हैं, गूगल में भी मिल सकते हैं। इंटरनेट में आजकल सभी इंफॉर्मेशन, सभी आप लोगों की सूचनाएँ आपको उपलब्ध होंगी। अच्छा, आप लोगों में से कई बच्चे ऐसे होंगे जो डाक टिकट इकट्ठा करने का शौक़ रखते हैं। स्टैम्प कलेक्शन जिसे कहा जाता है, ये एक तरह का शौक़ है, हॉबी है, जिसमें हम स्क्रैप बुक में कई तरह के स्टैम्प, चाहे वो बहुत पुराने हों, आधुनिक हों, हमारे देश के हो, विदेशों के हो, इन कई तरह के डाक टिकटों को हम संग्रह करते हैं और उनको गोंद से चिपका कर स्क्रैप बुक में रखते हैं। एक एल्बम बनाते हैं, सारे स्टैम्प्स का, डाक टिकटों का एल्बम बनाते हैं। आपको पता है, इस शौक को विज्ञान में एक नाम दिया गया है। आपको क्या पता है इस नाम के बारे में? इसको क्या बोला जाता है? वैज्ञानिक नाम क्या है इसका? टिकट संग्रह का शौक, ये काफ़ी लोकप्रिय शौक है। टिकट संग्रह के अलावा डाक से जुड़ी और बहुत सी चीज़ें आजकल इस शौक में शामिल हो गई हैं। डाक के विज्ञान में इसको एक नाम दिया गया है, इसका कहते हैं फिलाटेली। क्या कहते हैं? फिलाटेली। डाक टिकट को संग्रह करने का ये एक फेनोमेनन है, एक शौक है। वैसे हम चलती भाषा में इसको कहते हैं स्टैम्प कलेक्शन, टिकट संग्रह करने का शौक, बड़ी शौक का एक नाम है फिलाटेली। आगे हमने पढ़ा था कि महात्मा गांधी को लिखे गए पत्र में या उसके लिफाफे में पिन का इस्तेमाल नहीं किया गया था।
सिर्फ पिन कोड का ही फ़र्क नहीं है, समय के साथ साथ डाक सेवाओं में निरंतर बदलाव और विकास होता रहा है। निरंतर विकास होता गया है, निरंतर बदलाव आता गया है। बहुत पुराने समय में कबूतरों के द्वारा संदेश भेजे जाते थे। जब संदेशवाहक कबूतरों की बात हो ही रही है तो पहले हम उन इंसानों की बात करते हैं। उन इंसानों के बारे में बात कैसे ना की जाए जो ऐसे समय से डाक पहुँचाने का काम करते आ रहे हैं जब संचार और परिवहन यानी ट्रांसपोर्ट, ठीक है, दोनों ही दोनों के ही साधन बेहद सीमित थे, लिमिटेड थे, सीमित थे। न परिवहन के साधन थे, ठीक है, आने जाने के कोई वाहन नहीं था उस समय, संचार का भी और कोई साधन नहीं था पत्रों के अलावा। उस समय भी इंसान डाक पहुँचाने का काम करता था। बात हो रही है उन हरकारों की जो पैदल ही आम आदमी तक चिट्ठी पत्री पहुँचाने का काम करते रहे। ऐसे लोग जिनके पास अपनी कोई साधन भी नहीं थी जिससे कि वो आ, कहीं आ जा सके, वो पैदल ही आम आदमी तक चिट्ठी पत्री सब कुछ पहुँचाने का काम करते थे। ऐसे लोगों को हरकारा कहा जाता था। ये हरकारे लोग राजा महाराजाओं के पास होते थे। राजा महाराजा उनको घोड़े दिया करते थे आने जाने के लिए। घुड़सवार हरकारे कहा जाता था उनको। हरकारों को ना सिर्फ हर तरह की जगहों पर पहुँचना होता था, बल्कि जो डाक उनके साथ है उस डाक की भी रक्षा करनी होती थी। डाकू, लुटेरे या जंगली जानवरों की चपेट में आने का डर जो है वो हमेशा बना रहता था। आज भी भारतीय डाक सेवा दुर्गम स्थानों पर या पहाड़ी इलाकों तक डाक पहुँचाने के लिए जब कोई गाड़ी वहाँ नहीं जा पाती, कोई दुर्गम स्थान है, दुर्गम यानी जहाँ जाना बहुत कठिन हो, या कोई पहाड़ी इलाका है जहाँ कोई गाड़ी ऊपर तक नहीं जा सकती, वहाँ डाक पहुँचाने के लिए हरकारों पर आज भी हमारी भारतीय डाक सेवा इन्हीं हरकारों पर निर्भर करती है, उन्हीं पर हम लोग डिपेंडेंट हैं। जम्मू कश्मीर के लद्दाख खंड में पद्म या फिर जंस्कार नाम की एक जगह है। ऐसी कई जगहें हैं लद्दाख वगैरह में जहाँ हरकारे डाक पहुँचाते हैं आज भी। आजकल तो संदेश भेजने के नए नए और तेज़ साधन आसानी से उपलब्ध हो गए हैं। नए नए साधन हैं इंटरनेट के ज़रिए, फैक्स मशीन है, ईमेल है, कंप्यूटर है, मोबाइल फ़ोन्स हैं।
डाक बांटने में हवाई जहाज़, आजकल तो सारी चिट्ठी पत्री किसमें जाती है? कुरियर वगैरह? हवाई जहाज़ से, पानी के जहाज़ से, और जाने कौन कौन से साधन इस्तेमाल किए जा रहे हैं। अब परिवहन के साधन भी आधुनिक हो गए हैं। डाक विभाग भी अब सिर्फ़ पत्र ही नहीं, बल्कि मनी ऑर्डर और उसके साथ साथ ईमेल, बधाई कार्ड आदि लोगों तक पहुँचा रहे हैं। कबूतरों की उड़ान से लेकर हवाई डाक सेवाओं तक का सफ़र दिलचस्प था या दिलचस्प दिलचस्प है, यानी काफ़ी आकर्षक है। पुराने ज़माने में कबूतर डाक ले जाया करते थे, वो कैसे? चले आइए हम देखते हैं। सोचकर आश्चर्य होता है कि कबूतर जैसा पक्षी संदेश वाहक भी हो सकता है। कबूतर की कई प्रजातियाँ होती हैं, स्पीसीज हैं कबूतरों की भी कई प्रजातियाँ हैं, और ये सभी संदेश लाने या संदेश ले जाने का काम नहीं करती, नहीं कर सकते ये लोग। बस कुछ ही प्रजातियाँ हैं कबूतरों की जो ये संदेशवाहक का काम कर सकते हैं, सक्षम हैं। <coughs> एक तरह के कबूतर हैं जिनको कहा जाता है गिरहबाज या हुमर प्रजाति के कबूतर, जिसे प्रशिक्षित किया जाता है, ट्रेंड किया जाता है और फिर डाक संदेश भेजने के काम में उनको लाया जाता है। आखिर कबूतर अपना रास्ता ढूंढ कैसे लेते हैं, ये बड़ी ही मतलब बहुत ही हैरानी या आश्चर्यचकित कर देने वाली बात है। और आप लोगों को लगता होगा कि इसी तरह से कुछ माइग्रेटरी बर्ड्स भी होते हैं, प्रवासी पक्षियाँ, जो कि सर्दियों में अपने अपने स्थानों से उड़कर काफ़ी काफ़ी दूर से उड़कर आते हैं और यहाँ पर रहते हैं और जैसे ही सर्दियाँ खत्म हो जाती हैं फिर से उड़कर अपने स्थान में लौट जाते हैं। तो इन पक्षियों के बारे में ज़रा सोचिए आप और पता कीजिए कि कैसे सैकड़ों मील का रास्ता तय करके भी ये लोग सही जगह पर पहुँच जाते हैं, किस तरह से ये लोग रास्ता पहचान कर आते जाते हैं। अब आगे हम आपको उड़ीसा पुलिस के बारे में कुछ बताना चाहूँगी। उड़ीसा के पुलिस जो है, खास तौर पर ये गिरहबाज या जो हुमर कबूतर हैं, उनका इस्तेमाल राज्य के कई दुर्गम इलाकों में संदेश पहुँचाने के लिए आज भी कर रही है। जब कानून व्यवस्था या संकट या अन्य मौके आते हैं, कानून व्यवस्था कर्फ्यू वगैरह हो जाता है, ऐसे मौक़ों पर संदेश के लिए ये कबूतर बहुत ही उपयोगी साबित हुए हैं।
कबूतरों की संदेश सेवा वैसे तो बहुत सस्ती है और उन पर खास खर्च नहीं आता और इन कबूतरों का लाइफ स्पैन यानी जीवन पंद्रह से बीस साल तक होता है और आठ दस साल तक के उम्र के कबूतर बहुत अच्छी तरह से ये काम संदेशवाहक का काम करते हैं। स्वस्थ कबूतर एक दिन में एक हज़ार किलोमीटर तक का सफ़र तय कर सकता है। सोचो, एक दिन में चौबीस घंटे में एक हज़ार किलोमीटर। यदि कोई महत्वपूर्ण संदेश पहुंचाना हो तो दो कबूतरों को भेजा जाता है, ताकि अगर बाज के हमले से एक कबूतर घायल हो गया, ऐसी कोई अनहोनी स्थिति हो गई तो दूसरा कबूतर संदेश पहुँचा सके। यानी दोनों कबूतरों को सेम एक ही तरह के संदेश उनके पैरों में बांधकर उनको उड़ा दिया जाता है। एक अगर ना भी पहुँच पाया तो दूसरा ज़रूर पहुंचेगा। शायद ये पढ़कर तुम एक ऐसे कबूतर की कहानी पढ़ना चाहो जो दूसरे विश्व युद्ध में संदेश पहुंचाता था। हाँ, ऐसा एक कबूतर था। इस कबूतर की कहानी आपको नेशनल बुक ट्रस्ट से अंग्रेज़ी में छपी एक किताब में दी गई है। किताब का नाम है ग्रे नेक, जो कि इस किताब के हीरो का भी नाम है। अगर तुम इस किताब को हिंदी में पढ़ना चाहते हो तो क्यों ना नेशनल बुक ट्रस्ट को एक पत्र लिखो कि वे इस किताब को हिंदी में भी छापे, ताकि आप हिंदी में इसे पढ़ सको। ये रहा उनका पता। उनका पता यहाँ दिया गया है, National Book Trust India, A five, A पाँच, ग्रीन पार्क, नई दिल्ली, एक एक शून्य शून्य एक छः। तो यहीं पर हमारी ये आज का ये पाठ खत्म होता है, चिट्ठी का सफ़र। आपने यहाँ चिट्ठी के सफ़र के बारे में विस्तारित रूप से जान लिया है। आप इस वीडियो को बार बार देखिए, इसे समझिए, खुद भी चैप्टर को रीड कीजिए, पढ़िए पाठ को, ठीक है। और आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिए। आगे आने वाले दिनों में नए चैप्टर के साथ मैं आप लोगों से दोबारा जल्द ही मिलूंगी। तब तक के लिए बाय, नमस्कार।